C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। तीसरी जमात के लिए माहौलियाती साइंस की समई दरसी किताब Aas Pass का सबक नंबर बारह, काम अपने अपने, सफ़ा नंबर अठहत्तर। इस सफ़े पर एक सड़क और सड़क के किनारे की तस्वीर दिखाई गई है। सड़क पर एक स्कूटर पे एक खातून सवार हैं और दो बच्चे सड़क पर भागे जा रहे हैं। सड़क की दाईं जानिब डाक खाने की इमारत है और उसके करीब एक चाय वाले की दुकान भी है। बीच में एक दरख्त मौजूद है। करीब में एक खातून सड़क पर झाड़ू लगा रही हैं और एक खातून वहाँ से गुजर रही है। एक खातून चाय की दुकान के बाहर बैठकर कुछ अशिया बेच रही है। सड़क पर एक कार भी है और सड़क पर ट्रैफिक police वाला भी खड़ा है। वहीं करीब एक इमारत की तामीर हो रही है। रोज की तरह बलबीर नाश्ता करके चाय की दुकान पर पहुंच गया। आज उसके साथ गांव से आया हुआ उसका भाई सतविंदर भी था। चाय वाले ने चाय पकड़ाते हुए कहा, लो जी, अखबार भी पढ़ो। आप यहाँ दिन भर वक्त कैसे गुजारते हैं? बैठे बैठे ऊब नहीं जाते? सतविंदर ने पूछा। सफ़ा नंबर उनासी। इस सफ़े पर एक सड़क की तस्वीर दी गई है। सड़क के किनारे पर एक दवाइयों की दुकान है, दरख्त है, अस्पताल है और सड़क की दूसरी जानिब बच्चों का स्कूल है। सड़क पर कार, ऊँट गाड़ी और truck, साइकिल, ठेला गुजर रहे हैं। अरे नहीं, वक्त तो यूं ही निकल जाता है कि पता ही नहीं चलता। वहां देखो बच्चों का झुंड, रोज की तरह उन्हें स्कूल पहुंचने में देर हो गई है। सब भाग रहे हैं। उस्तानी मैडम भी आज देर से आई हैं। अरे लगता है उनकी सैंडल टूट गई है। अब जग्गू भाई के पास सैंडल ठीक करवाने जा रही हैं। अच्छा है जग्गू की सुबह सुबह कमाई हो जाएगी। सबक पढ़ने से पहले अगर बच्चों को तस्वीर बगौर देखने और समझने का मौका दिया जाए तो उनमें तस्वीर पढ़ने यानी मुशाहिदा करने के हुनर को फ़रोग़ मिलेगा। सफ़ा नंबर अस्सी। वहाँ चंपा फूलों की टोकरी सजाकर बैठी हुई है। डाक खाने में काम करने वाली मैडम रोज़ सुबह उसी से फूल खरीदती हैं।
truck में सामान आ रहा है। तामीर का काम फिर से शुरू हो गया है। मजदूर फिर से दिन भर काम में लगे रहेंगे। उधर देखो, डॉक्टर और नर्स अस्पताल की तरफ़ साथ साथ आ रहे हैं। रामुलू को देखो, वो फल के ठेले के साथ है। आजकल चिनम्मा को भी अपने साथ काम पर लाता है। चिनम्मा दौड़कर फल पहुंचाती है और पैसे इकट्ठे करती है। वहाँ नानू नाई अपनी दुकान खोलकर हजामत बनाने के लिए तैयार बैठा है। मगर किसकी बनाई? चौराहे के बीचों बीच इकबाल सिंह खड़ा है, जो दिन भर सीटी बजाता रहता है और चलता रहता है। पी, अरे गाड़ी इधर से हटाओ। सुना नहीं, ठेला उधर ले जाओ। इतना कहकर बलबीर ने चाय का खाली कप रखा और पास की दुकान की तरफ़ चल दिया। अदाकारी करके दिखाओ कि किसी चौराहे या हाट बाज़ार में लोग क्या क्या कर रहे होते हैं। अब तुम तस्वीर को ध्यान से देखकर लिखो कि अलग अलग लोग क्या क्या काम कर रहे हैं। यहाँ जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। तुम्हारे घर के पास पड़ोस में लोग क्या क्या काम करते हैं? कोई पाँच काम लिखो। इन काम करने वालों को क्या कहते हैं? सफ़ा नंबर इक्यासी। यहाँ एक जदूल दिया गया है। जदूल के पहले कॉलम का उन्वान है काम। दूसरे कॉलम का उन्वान है क्या कहलाते हैं। पहले कॉलम के नीचे लिखा है स्कूटर कार मरम्मत करना। क्या कहलाते हैं? मैकेनिक। जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। इस सबक की पहली तस्वीर में कुछ इमारतें दिखाई गई हैं। नीचे दी गई फहरिस्त में उन इमारतों के नाम पर लाल रंग से निशान बनाएँ। तुम्हारे एतराफ़ जो इमारतें हैं, उन पर हरे या पीले रंग से निशान बनाओ। डाक खाना, टेलीफोन बूथ, सरकारी दफ्तर, मस्जिद, सिनेमा घर, पेट्रोल पंप, धर्मशाला, अस्पताल, स्कूल, गिरजाघर, होटल, police स्टेशन, दुकान, रेलवे स्टेशन, मंदिर, कॉलेज, कसीर मंजिला इमारत, बस अड्डा, बैंक, गुरुद्वारा, अदालत। सफ़ा नंबर बयासी। कोई पाँच इमारतों के नाम और उनमें क्या क्या काम होते हैं लिखो। यहाँ एक जदूल दिया गया है, जिसके दो कॉलम हैं। पहले कॉलम का उन्वान है इमारत का नाम। दूसरे कॉलम का उन्वान है क्या क्या काम होते हैं। पहला कॉलम, इमारत का नाम अस्पताल। क्या क्या काम होते हैं? बीमारों का इलाज, बच्चों को टीका। बाकी जवाबात के लिए यहाँ खाली जगह दी गई है। तुमने तस्वीर में देखा कि नई इमारत बनाने के लिए बहुत सारे लोग एक साथ काम करते हैं। स्कूल भी ऐसी जगह है जहाँ कई लोग काम करते हैं। स्कूल में क्या क्या काम होते हैं लिखो। जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। क्या तस्वीर में ऐसे बच्चे भी हैं जो स्कूल नहीं जा रहे हैं? वो क्या कर रहे हैं? घरेलू काम। दीपाली भी एक ऐसी लड़की है जो स्कूल नहीं जाती है। आओ उसके बारे में पढ़ते हैं। दीपाली अपने भाई बहनों में सबसे बड़ी है। उसके वालिद सब्ज़ी बेचते हैं। सफ़ा नंबर तिरासी। वो काफ़ी सवेरे ही मंडी चले जाते हैं। उसकी माँ घरों में बर्तन साफ़ करती है। वो भी सुबह जल्दी ही चली जाती है। दीपाली अपने भाई बहनों के लिए खाना पकाती है। घर की सफ़ाई के साथ साथ वो बर्तन भी मांजती है। उसे रेडियो सुनने का बहुत शौक है। काम करते वक्त वो गाने भी सुनती रहती है। काम ख़त्म करके वो अपने छोटे भाई को वालिद के पास ले जाकर छोड़ती है। फिर अपनी छोटी बहनों सुमन और शीला को स्कूल पहुंचाती है। उसके बाद दीपाली काम में अपनी माँ के हाथ बटाती है। दोपहर में वो अपने भाई बहनों को घर लाती है। शाम में वो सभी बच्चों के साथ गली में खेलती है। शाम ढलने पर उसकी माँ घर आती है। दीपाली खाना बनाने में माँ की मदद करती है। उसके वालिद रात काफ़ी देर से घर वापस आते हैं। दीपाली रात में बिस्तर पर लेटकर अपनी बहनों की स्कूल की किताबें पढ़ती है। उसने भी तीसरी क्लास तक पढ़ा है। तीन साल पहले जब उसका छोटा भाई पैदा हुआ, तब उसकी देखभाल के लिए दीपाली को घर पर रहना पड़ा।
वो फिर आगे पढ़ाई जारी न रख सकी। दीपाली को लगता है कि किताबें पढ़ने से उसकी दिन भर की थकान दूर हो जाती है। अब दीपाली ने स्कूल में दोबारा दाखिला ले लिया है। अब वो रोज़ स्कूल जाती है। दीपाली अपने घर के क्या क्या काम करती है? सफ़ा नंबर चौरासी। क्या तुम भी अपने घर के काम करते हो? अगर हाँ तो कौन कौन से? क्या तुम घरेलू काम के अलावा कोई और काम भी करते हो? अगर हाँ तो क्या? नीचे कुछ रोज़मर्रा के काम लिखे हुए हैं। जिस वक्त जो काम करते हो, उसे घड़ी में दिखाओ। सफ़े पर छह घड़ियाँ बनाई गई हैं। पहली घड़ी, सुबह उठते हो। दूसरी घड़ी, स्कूल जाते हो। तीसरी घड़ी, स्कूल से आते हो। चौथी घड़ी, घर में पढ़ाई करने बैठते हो। पांचवी घड़ी, खेलने जाते हो। छठी घड़ी, रात में सोते हो। सफ़ा नंबर पिचासी। तुम्हारे ख़ानदान के कौन कौन से लोग घरेलू काम करते हैं? वो क्या क्या काम करते हैं? यहाँ एक जदूल दिया गया है। जदूल के दो कॉलम हैं। पहले कॉलम का उन्वान है ख़ानदान के लोग। दूसरे कॉलम का उन्वान है क्या क्या काम करते हैं। यहाँ जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। तुम्हारे ख़ानदान के कौन कौन से लोग पैसे कमाने के लिए काम करते हैं? यहाँ एक जदूल दिया गया है। जदूल के पहले कॉलम का उन्वान है ख़ानदान के लोग। जदूल के दूसरे कॉलम का उन्वान है क्या क्या काम करते हैं। जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। तुम्हारे ख़ानदान में कौन कौन से लोग ऐसे हैं जो काम करते हैं, लेकिन उन्हें पैसे नहीं मिलते? दौरान गुफ्तगू ये पैगाम जाना बहुत ज़रूरी है कि सभी काम अहम हैं। कोई भी काम बड़ा या छोटा नहीं होता। अगर बच्चों के ज़रिए बताए गए कामों में सनफ़ी की तफरीक ज़ाहिर हो तो उनकी वजूहात पर गुफ्तगू कीजिए। सफ़ा नंबर छियासी। मालूम करो कि तुम्हारे घर के बड़े लोग जैसे दादा दादी, नाना नानी जब बच्चे थे तब वो सब क्या क्या काम करते थे।
सारम्मा ने अपनी नानी से यही सवाल किया। नानी ने कहा कि वो बचपन में लकड़ी जमा करने, गोबर इकट्ठा करने, उसके उपले बनाने, गोबर से घर की लिपाई पुताई करने में बड़ों की मदद करती थीं, मगर अब तो घर में गोबर गैस का चूल्हा है, दीवारें और फर्श सीमेंट की हैं। सारम्मा को अब अपने घर में कई ऐसे काम नहीं करने पड़ते हैं जो उसकी नानी अपने बचपन में करती थी। तुमने लिखा है कि तुम क्या काम करते हो और तुम्हारे घर के बड़े लोग अपने बचपन में क्या काम करते थे। क्या इसमें कोई तब्दीली हुई है? दीपाली को घर पर काम करने के लिए स्कूल छोड़ना पड़ा। मालूम करो, क्या तुम्हारे घर के Aas Pass पाँच साल से बड़ी उम्र के कोई दो बच्चे ऐसे हैं जो कि स्कूल नहीं जाते? लिखो कि वो स्कूल क्यों नहीं जाते। पहले बच्चे का नाम, स्कूल न जाने की वजह। दूसरे बच्चे का नाम, स्कूल न जाने की वजह। इसी के साथ चौबीस असबाक की किताब Aas Pass का बारहवां सबक काम अपने अपने यहीं ख़त्म होता है। सौती ताउन, तलत खान।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.